असलाम अलेकम आज का जो हम क्वेस्टिन डिसकस करेंगे वो पास्ट पेपर 2021 का है लेकन ये क्वेस्टिन बहुत ही आसान भी है और सबसे ज़्यदा इंपोर्टेंट क्वेस्टिन है चेप्टर नुबर 5 का और ये चेप्टर नुबर 5 का ऐसा कोस्टिन जिसको आगर सॉल्व करते हैं तो 80% आप लोगों को चेप्टर नुबर 5 आजाएगा इसको आपने मिस्ट नहीं करना फुल वाच करना इन्शाला मैं आपको गरंटी से कहत कहता हूँ 101 परसेंट आप लोगो को कहता हूँ कि यह वला को सिन आप люди आईगा ठीक है और बहुत ही असान रहति का देखि वह सब से पहले इसमें क्क एक चक्छ्री है क्ले एक समय ऀयो उसमें इसमेटीक्स यह लगती सब भी इस मेर्यव है प्रवाइड करना है S A, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि S और A को multiply करना है, कि A को अ कोया सिन नहीं है, कोई sign नहीं है, that means कि इनको हमने multiply करना है, ठीक है? तो हम multiply करते हैं, सबसे पहले यहां पर देखी एस लिखा हुआ है तो यहां पर पहले आप एस लिखेंगे एस क्या दिया हुआ है एसदी और है 1111 ठीक है तो हम यह लिखें लेंगे 111 and 1 ठीक है आगे यह दिया हुब है आगे दिया हुब है अगे दिया है तो एक जागह स्कूलइख निकि का पर यह वाला मैक्टिक्व लिखिंगे ठीक है, 8, 7, 6, 8, 8, 7, 6, and 8, 6, 9, 11, 5, 6, 9, 11, and 5, 4, 3, 2, 0, 4, 3, 2, and 0, 0, 2, 1, 3, 0, 2, 1, and 3, अब इनको मल्टिप्ले करना है, ठीक है, तो देखिए बड़ा सिंपल सा है, मल्टिप्ले करना बड़ा असान है, कोई मुश्किल काम लिए है, सबसे पहले आपने ये वाली रो लेनी है, इस रो को आपने पहले कालम से मल्टिप्ले करना है, ये वाला पहला कालम है, ठीक है, म फिर दूसरे नमबर को दूसरे से मल्टिप्ले करना है एक को छे से जरब करेंगे तो क्या आएगा छे तीसरे नमबर को तीसरे से जरब करना है एक को चार से जरब करेंगे तो आजएगा चार चोत्य को चोत्य नमबर से मल्टिप्ले करना है ठीक है तो यहाँ पर यह 0 है 1 को 0 से multiply करेंगे क्या आज़ेगा 0 उमीद कता हो कि यह समझा आगी हो गया आप लोगों को अच्छा अब इसके बाद अब आप लोगों ने multiply करना है इस row को अगले column से अगला column कोन से है अगला column यह विला 7, 9, 3 और 2 ठीक है 7, 9, 3 और 2 इनको multiply करना है तो पहला number पहले के साथ एक को 7 से multiply करेंगे 7 आज़ेगा, एक को 9 से जरब करेंगे तो 9 आज़ेगा, एक को 3 से जरब करेंगे तो 3 आज़ेगा, एक को 2 से जरब करेंगे तो 2 आज़ेगा ठीक है इस तरीके से इस row को आपने multiply करना है third column से ठीक है third column से तो third column हमारे पास क्या दिया होगा है 6, 11, 2 and 1 इनको multiply करना है 6 को 1 से multiply करेंगे 6 आ जाएगा 1 को 11 से multiply करेंगे तो 11 आ जाएगा 1 को 2 से multiply करेंगे तो 2 आ जाएगा 1 को 1 से multiply करेंगे तो 1 आ जाएगा ठीक है, अब बार यह है next column की, इस row को आपने next last column से multiply करना है, यह मेरे पास 8 है, 1 को 8 से multiply करेंगे तो यह आ जाएगा, 8, 1 को 5 से multiply करेंगे तो आ जाएगा, 5, 1 को 0 से multiply करेंगे तो आ जाएगा, 0, 1 को 3 से multiply करेंगे तो आ जाएगा, 3, ले जी, यह काम है, इस तरह से आप लोगो खновDart करना ओर छे 14 14 14 18 18 में 0 अड़ करेंगे तो 18 जाल और सान और नौ 16 जोनाओ 19 19 2 21 चान तिक है कई कि सान और 16 16 19 19 21 चले ठीक हो गया ईस्टोरी अच्छा इसके बाद यारा ओन चे 17 17 이후 19 19 21 20 आठ यह और पांच तेरा, तेरा और जिरो, तेरा, तेरा में तीन एड़ करेंगे, तो क्या आएगा, सोला, लें जी, यह हमारे पास आंसर आ चुका है, स, ए का, एक कोईशन नमारा सोलो हो चुका है, यहाँ पर जो फर्स्ट पार्ट है ना, उसमें यह कहा गया कि स, ए, फानल करें, सिंपल, यह ह है क्या, इसका मतलब यह है कि आपने पहले, स का ट्रांस्पोज लेना है, ठीक है, स का ट्रांस्पोज लेना है, तो हम लेते हैं यहाँ पर, पहले अप लिखेंगे, यह सेकंड पार्ट अब यहाँ पर लिखेंगे, यह सेकंड पार्ट है, ठीक है, सेकंड पार्ट को हम सोल् 1 1 1 and 1 सबसे पहले हम इसका transpose लेंगे तो transpose लेंगे क्या आएगा यह जो row है यह row है इसको आपने column में बदल देना है इस तरीके से ठीक है क्या करना है? column में बदल देना है 1 1 and 1 मैं करता हूँ कि आप लोगों को इसकी समझा आगी होगी अब उसके बाद यहाँ पर देखिए का S का transpose यह वाला हो चुका है अब इनको multiply करना है simple क्या करना है? multiply करना है तो यहाँ पर आप multiply करेंगे A S का transpose simple है पहले अब लिखेंगे A पहले दिया होँ है तो यहाँ पर आप पहले A लिखेंगे 8 7 6 और 8 8 7 6 और 8 6 9 11 और 5 6 9 11 और 5 ठीक है 4 3 2 0 4 3 2 and 0 0 2 1 3 0 2 1 and 3 ले जी यह A आ गया है अब आगे हमने क्या लिखना है S का transpose EJS का transpose यवला answer आया है इसको अपने यहाँ पर लिख लेना है 1 1 1 and 1 ले जी उमेद करता हूँ कि आप लोगों को इसकी समझा आगी होगी अब उसके बाद हमने next काम करना है इनको multiply करना है तो मैं यहाँ पर यहाँ बना raise कर देता हूँ ठीक है असानी के लिए ताके बड़ा बड़ा करके लिक सकूँ और आप लोगों को सही सही नजर आ सके ठीक है लेजी अब देखेगा अब इनको multiply करना है एट को one से यह अपने first roll नहीं है 8,7,6,8 यह first roll है इसको अपने column से multiply करना है 8 को one से multiply करेंगे क्या आएगा 8 7 को one से multiply करेंगे तो क्या आएगा 7 6 को one से multiply करेंगे क्या आएगा 6 और 8 को 1 से मल्टिप्ले करेंगे क्या आएगा 8 इस तरीके से इनको मल्टिप्ले करने हैं ठीक है तो ये हमारे पास किसका अंसर आएगा A, S का ट्रांस्पोज ये हमने 1st row को हमने मल्टिप्ले कर लिया है अब 2nd row की बारी है 6 को 1 से मल्टिप्ले करेंगे 6, 9 को 1 से मल्टिप्ले करेंगे तो ये 9 आजएगा 11 और 5 को भी मल्टिप्ले करेंगे तो क्या आएगा 11 और 5 ही आएगा क्योंकि ये सारे नमबर 1 ही है ऐसे ही 4 और 3 को 1 से मल्टिप्ले करेंगे 4 और 3 ही आएगा 2 और 0 को multiply करेंगे तो क्या आएगा 2 और 0 ही आएगा इस तरीके से 0 को 1 से multiply करेंगे तो 0 आएगा 2 को 1 से multiply करेंगे तो 2 आजाएगा और 1 को 1 से multiply करेंगे 1 3 को 1 से multiply करेंगे 3 ठीक है लेजे इस तरीके से इनको multiply करना है अमेद करता हूँ कि आप लोगो इसकी समझ आगी होगी अब सिंपल है इनको आपने एड कर ले न एड करेंगे तो आठ और साथ पंदरा पंदरा और छे इकिस एकिस और आठ अठ इस लेजी ठीक है हाँ ये एड करता वक्त तो मुझसे गलती हो सकती है लेकिन आप लोग अगर गलती हो जाए तो आपने इग्णोर करना है करेक्ट कर लेना इसको 6 और 9, 6 और 9, 15, 15 और 11, 26, 26 और 5, 31 4 और 3, 7, 7 और 2, 9 2 और 1, 3, 3, 3, 6 लेजी ये थी मल्टिप्लिकेशन और ये दो पार थे बड़ा असान क्वस्टिन आई वला याद रखना है ये S है और ये A है ये ना होगी आप वहाँ पर भूल जाएंगी ये पतन ये S कहाँ पर दिया हुआ आपने स्टेट्मेंट को सभी को सारी स्टेट्मेंट को अपने पढ़ने है अच्छे तरीके से रीड आउट करने है आप लोगों को अगर क्वस्टिन के समझा जाएती है स्टेट्मेंट के समझा जाएती है तो समय लेकि आदा क्वस्टिन आपकी ग्रिप में है कि आपको स्टेट्मेंट के समझा गी है लेक्वन अगर स्टेट्मेंट की समझ नहीं आ रही है आप लोगों को कि करना किया है actually तो फिर question जोना अगर आता भी हो तो भूल जाता है ठीक है और get paper solve करते वकत आप लोगों ने परिशान नियो ना कबराना नहीं है ठीक है इसमिला करके start करना है सबसे पहले वो question करना है जो आप लोगों को आता है बिल्कुल 100% वो कfeltि करना है जो आपको 101% आपको शुर्ट ही आगे यह को विल्कुल सही आता है आपने वो करना है पहले यह सारे इस तरह से question करने है end पर जा कि वो question करना है जो जिस पे आप थोड़ा सार आपको doubt है ठीक है इससे बहुत बड़ा फरक पड़ता है और आपके अच्छे marks बन जेगे इस तरह किसे method follow करना है जरूर और मैं आपको गंटी से करता हूँ easily अच्छे marks से पास होजेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में अब तक लिए आपके लिए अलाहाफीज